Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने C U E T under graduate का एग्ज़ाम दिया है और अगर आप लोगों ने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के लिए फॉर्म फिल किया है तो मैं आपको बता दूँ कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है C U E T U G के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है। तो आपको इसके लिए क्या करना है, जो है आपको ये एन टी ए की वेबसाइट पे नहीं मिलेगा, लेकिन आपको जो है जाना है। आप यहाँ पे देखिएगा J N U E E dot J N U dot A C dot in. तो इस वेबसाइट पे जब आप जाइएगा तब फिर आपको जो है ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे आपको सारा डिटेल्स मिलता है। और राइट हैंड साइड में देखिएगा इंपॉर्टेंट लिंक्स में, तो सबसे पहला लिंक ही है आपका एप्लीकेशन आर इनवाइटेड। तो इसी लिंक पर जाकर जो है आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस लिंक पे जाके यहाँ पे आपको, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे जब आप क्लिक क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएगा, न्यू रजिस्ट्रेशन या साइन इन। अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है इस साल के लिए, ये सी यू ई टी वाला रजिस्ट्रेशन नहीं है, this is different registration. अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो यहाँ पे आपसे जो है न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, नहीं तो फिर साइन इन पे करना है। तो सपोज मैंने न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया तो ये पेज आपको जो है ओपन अप हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे आप देख पाइएगा कि जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो JNU पे रजिस्टर करें, आपको सेपरेटली फ़ी पे करना पड़ेगा। तो जो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हैं आपको 250 पे करना पड़ेगा। S T S C P W D hundred rupees है, फॉरेन नेशनल्स के लिए two three nine two rupees है। ठीक है, स्टेप वन है आपका रजिस्ट्रेशन ऑफ एप्लीकेशन, और आप कैसे कर सकते हैं एंड क्रिएटेड पासवर्ड, इसके थ्रू आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। एक बार जब आप एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट कर में आपको जो नेक्स्ट आता है कि candidate can log in with C U T application number and created password for completing application form, वो भी आप कर सकते हैं। और कोशिश कीजिएगा कि वो सी यू टी वाला ही रखिए, क्योंकि अलग-अलग रखिएगा तो फिर वो भूलने का चांसेस ज़्यादा होती है। आपको स्टैंड स्कैन जो है लेटेस्ट फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे आपको डिटेल्स दे दिया गया है कि आपके फोटोग्राफ और इसके सिग्नेचर कैसे होंगे। एक चीज़ आप लोग को ध्यान रखना है कि कोई भी वो सेल्फी टाइप लहंगा में वो वो सब मत लीजिएगा, वो रिजेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है पासवर्ड को लेके। तो यूजुअली आप, आपको पता होगा कि पासवर्ड कैसे क्रिएट कर सकते हैं। जब ये सारा कुछ आप कर लेंगे तो यहाँ पे आपको जो है प्रोसीड के लिए ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है and click here to proceed. तो बेसिकली आपका जो भी डिटेल्स आपका है आप उसी के थ्रू जो है यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे लॉगिन कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर आप ये आपने जब एक बार ऑलरेडी कर लिया है तो आप डायरेक्टली यहाँ से साइन इन कर सकते हैं और साइन इन करके यहाँ पे यूज़र लॉगिन आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं कि इसके बाद ऑनलाइन में क्या-क्या होता है, डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करना है, तो ये सारा डिटेल्स हम लोग सेपरेटली आपको शेयर करेंगे कि फॉर एग्जांपल कि अंदर से, क्योंकि अब आपको प्रेफरेंस भी सेलेक्ट करना है, JNU में प्रेफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसके बारे में भी हम लोग बताएंगे कितने प्रेफरेंस है, किस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है। तो अगर मान लीजिए आपको कोई भी परेशानी हो रही है तो आप लोग कॉल या मैसेज कर सकते हैं ऑन द नंबर 8448878849 पे। इसके अलावा भी अगर कोई क्वेश्चन चाहिए है आपके पास या इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग कॉल या मैसेज भी कर सकते हैं या वीडियो के कमेंट में जाके कमेंट भी कर सकते हैं। सो, बाकी आप लोग फटाफट एक अभी एक बार बस आपको देख लेना है कि क्या चीज़ें हैं, कैसी है। आज डेट ऐसा नहीं है कि आज ही लास्ट डेट है, इसलिए आज देख लेना है, फिर आज ही शाम तक आप लोगों को फॉर्म भी फिलअप कर लेना है। लेकिन उससे पहले आपको अपने एंड से सारा प्रिपरेशन कर लेना है। और एक सावधानी ये भी बरतनी है कि मोबाइल से कोई भी चीज़ नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये हम लोगों ने BHU के केस में भी देखा था, बहुत सारे लोगों के जो अपलोड्स हैं वो मोबाइल से नहीं हो रहे थे, मोबाइल से सिलेक्शन कुछ और हो रहा है, फ़ोटो कुछ और अपलोड हो जा रहा है और वो चेंज नहीं होता है, तो बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। तो इसका बस आपको ध्यान रखना है। तो thank you and we wish you all the.